दोस्तों, आपने YouTube पे बहुत सारी वीडियो देखी होगी जिसमें आप लोगों ने देखा होगा कि जो आपके पुराने कपड़े होते हैं, जैसे स्पेशली जो साड़ी है आपकी, उसको कट करके कोई लहंगा, कोई श्रग कुछ भी बनाने के वीडियोस आपने बहुत सारे देखे होंगे। मैंने भी 25 से ज्यादा वीडियोस अपलोड करके रखी हुई हैं। उन वीडियोस में मैंने कहा था कि अगर आपको ये वीडियो देखनी है कि जिनमें हम बिना कट किए साड़ी को किस तरीके से Reuse कर सकते हैं, तो आप प्लीज बताइएगा, मैं इस टॉपिक पे वीडियो बनाऊंगी। तो उनमें काफी लोगों ने कमेंट किया, तो उसी कमेंट को ध्यान में रखते हुए आज ये वीडियो मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ। तो उम्मीद करती हूँ कि आज ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो hey guys, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज की ये जो वीडियो है ना, उन लोगों के लिए बहुत ही ज्यादा स्पेशल होने वाली है जिनके घर में जैसे कि मम्मियां होती हैं, उनको नहीं पसंद होता है कि उनकी साड़ी कोई कट करे, या फिर आपके पास भी कुछ साड़ियां ऐसी होंगी जिनके साथ आपकी यादें जुड़ी होंगी, आप नहीं चाहते हैं उनको कट करना। तो ये वीडियो आप प्लीज पूरी जो आपने पहनी भी होंगी। कुछ साड़ियां ऐसी होती हैं जो हमारे पास न्यू होती हैं, लेकिन उनको हम किसी फंक्शन में नहीं पहन सकते हैं, उनको हम किसी जैसे कि करवा चौथ या फिर दीपावली है तो इनमें हम थोड़ा हैवी कपड़े पहनना चाहते हैं, पहनना पसंद करते हैं, तो उनमें आप नहीं पहन पाते हैं। तो अब मुझे लगा कि ये बहुत ही अच्छा टाइम है अभी फिलहाल, क्योंकि बहुत सारे फेस्टिवल्स हैं पास में, तो इस पे आप ये चीज कर सकते हैं, आपने साड़ी को इस तरीके से बिल्कुल नया लुक दे सकते हैं। तो पहले हम यहाँ पे बात करेंगे, आपके पास अगर शिफॉन या फिर जॉर्जेट की जो साड़ियां होती हैं या फिर जो ऐसे फ्लोई फैब्रिक में जो साड़ियां होती हैं, उनको अगर आप किस तरीके से थोड़ा सा डिफरेंट लुक दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपके पास जो साड़ियां होती हैं ज्यादातर थोड़ा सा जैसे जो लाइट वेट होती हैं, जैसे कि मेरे पास ये एक प्लेन साड़ी थी, इसका मैंने श्रग बनाया हुआ है। तो इस श्रग में मैंने इस तरीके से जो रेशम के जो धागे होते हैं ना, उनसे मैंने ये कुछ टैसल्स ऐड कर दिए हैं। तो इस जो साड़ी का ये जो बॉर्डर है ना, कुछ इस तरीके से हो गया है। तो एक सबसे पहला ऑप्शन तो ये हो सकता है कि आपकी जो साड़ी है ना, उसमें पूरी साड़ी में इस तरीके से आप बॉर्डर रख सकते हैं, और इसको करने में कोई बहुत ज्यादा मेहनत भी नहीं लगती है। आप पूरी साड़ी लगभग दो से तीन दिन में कंप्लीट कर सकते हैं। और केवल जो ट्वेंटी रुपीज का जो आपकी थ्रेड की रील आएगी वो एक आती है, और आपको पूरी साड़ी में अगर आप यूज करेंगे तो ज्यादा से ज्यादा दो लगेगी। तो मैंने तो सिर्फ थ्रेड ऐड की है, आप चाहें तो यहाँ पे एक पतली सी लेस ऐड कर सकते हैं। इससे आपकी अगर जो प्लेन साड़ी है जॉर्जेट या फिर शिफॉन की, वो एक बहुत ही डिफरेंट लुक आ जाएगा उसमें, और थोड़ी सी हैवी हो जाएगी वो साड़ी। तो आप चाहें तो इसको किसी फंक्शन वगैरह में पहन सकते हैं। और आंचल पे इस तरीके से आप थोड़ा सा बड़ा बड़ा कर सकते हैं, मतलब ये जैसे मैंने छोटा छोटा किया है, तो आप पूरी साड़ी में थोड़ा सा छोटा छोटा कीजिए और आंचल पे आप पूरा बड़ा बड़ा कर दीजिए, बहुत अच्छा लगेगा। दूसरा ऑप्शन ये हो सकता है कि आप ये जैसे मेरे पास ये चौड़ी वाली लेस है, तो इस तरीके से जो लेस आती है कटवर्क वाली, ये देख सकते हैं आप कितनी ब्यूटीफुल लेस है। तो ये मार्केट में आपको चालीस या पचास रुपए मीटर मिल जाएगी। और अगर आप ऐसे पूरा लेंगे, इसको पूरी गड्डी लेंगे तो तीन सौ चार सौ में आपको पूरी गड्डी मिल जाएगी। और इस लेस की जो क्वालिटी है ना, ये बहुत ही अच्छी है। तो आपको ऑनलाइन भी इस तरीके की लेसेस मिल जाएँगी। तो अगर आपके पास आ, मतलब जॉर्जेट या फिर शिफॉन की जैसे कुछ ऐसे फैब्रिक्स हैं उनमें आप ऐसा एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं आप इस तरीके की लेसेस ऐड कर सकते हैं। डिफरेंट डिफरेंट टाइप की लेसेस आपको मार्केट में मिल जाएँगी बहुत ही जो अच्छी लगती हैं। इससे आपकी जो साड़ी है ना बिल्कुल टोटल डिफरेंट हो जाएगी हैवी हो जाएगी मतलब बहुत लाइट वेट की साड़ी आपकी एकदम अच्छे से हैवी हो जाएगी। तो कुछ इस तरीके से आप लेसेस भी ऐड कर सकते हैं। और दो, दूसरा ये ऑप्शन हो सकता है कि जैसे आप कोई अगर आपके पास जो है साड़ी है, जैसे मान लीजिए ये आपकी साड़ी है, इसमें कंट्रास्ट कलर में लेके आप कपड़ा लेके उसके फ्रिल्स पतले पतले बना के ऐड कर सकते हैं और ये सारी चीजें आप चाहें तो खुद भी कर सकते हैं। और अगर आपको थोड़ी बहुत स्टिचिंग आती है तो आप खुद कर सकते हैं, अगर आपको थोड़ी बहुत स्टिचिंग नहीं आती है तो आप टेलर को दे सकते हैं। हालाँकि टेलर को देंगे आप तो थोड़ा सा महँगा पड़ेगा आपको, इसीलिए कोशिश करें कि आप खुद करें। मैंने कोई स्टिचिंग सीखी नहीं है, कोई कोर्स नहीं किया, कहीं से कुछ भी नहीं किया है, बट फिर भी मैं आज अच्छी खासी स्टिचिंग कर लेती हूँ, एटलीस्ट अपने लिए तो कर लेती हूँ। तो कोशिश करें तो आप अपने लिए कर सकते हैं, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। तो आप फ्रिल्स ऐड कर सकते हैं कुछ इस तरीके से, रफल्स में बहुत सारे बहुत टाइप के फ्रिल्स आते हैं। फ्रिंचेस इस तरीके से, जैसे ये है ना लेस, ये फ्रिंचेस के वो लेस बहुत ही ज्यादा मिल रहे हैं आज की डेट में और ये बहुत ही ज्यादा ट्रेंड में भी है, बहुत ज्यादा इन है। तो आप इस तरीके से फ्रिंचेस लेके लगा सकते हैं। और ये जो फ्रिंचेस होते हैं ये आपको काफी लंबे लंबे भी आते हैं, छोटे छोटे भी आते हैं। तो आप इस तरीके की साड़ी में लगाएँगे तो ये बहुत ही ज्यादा प्यारे लगते हैं और आपकी जो साड़ी का जो लुक है ना टोटल डिफरेंट हो जाएगा और आपकी जो साड़ी है ना बिल्कुल हैवी हो जाएगी और एक बहुत ही अच्छा लुक देगी। तो आप इस तरीके की चीजें ट्राई कर सकते हैं। अगर आपके पास जो साड़ी है बहुत ही पहले की जो बहुत ही लाइट वेट बहुत ही पुरानी सी साड़ी रखी है, उनको एक नया लुक दे सकते हैं और फेस्टिवल्स में या फिर किसी फंक्शन में आप उसको बहुत ही आसानी से पहन सकते हैं। कॉटन की भी जो साड़ियां हैं उनमें भी बहुत सारे आप जो चीजें हैं कर सकते हैं। वाली जो स्क्रीन पे आपको लेस दिख रही है, इस तरीके की जो कॉटन की लेसेस है ना आपको ऑनलाइन भी मिल जाएंगी, मार्केट में भी मिल जाएंगी। मैंने अभी रिसेंट में देखा है कि जो कॉटन वाली जो लेसेस है ना, इनके बहुत ही ज्यादा अच्छे अच्छे कपड़े, बहुत ही अच्छी अच्छी कुर्तियां, बहुत अच्छी अच्छी साड़ियां मार्केट में फिर से ट्रेंड में आ गई हैं। तो आप इस तरीके से कॉटन की जो लेसेस हैं वो लाके परचेस करके लगा सकते हैं, सेम कलर में भी लगा सकते हैं और कुछ इस तरीके की जो लेस है इनको आप कंट्रास्ट में लेके लगा सकते हैं। ये डिपेंड करता है कि आपकी जो साड़ी है वो किस तरीके की है। और भी कुछ चीजें कर सकते हैं, जैसे ब्लॉक प्रिंटिंग ट्राई कर सकते हैं, ब्लॉक प्रिंट अपनी साड़ियों पे लगा सकते हैं अगर आपकी साड़ी बहुत ज्यादा प्लेन है तो। और उसमें आप एक अभी रिसेंट में आपने देखा अभी हैंड प्रिंटेड जो फैब्रिक है उनको बहुत ज्यादा पसंद किया जा रहा है, चाहे वो साड़ी हो, चाहे वो कुर्ते हो, चाहे वो दुपट्टा हो। तो आप कोई अगर आपके आसपास ऐसा है जानने वाला, उससे आप प्रिंट अपना हैंड प्रिंटिंग करवा सकते हैं अपने दुपट्टे पे जो है पेंट करवा सकते हैं और बहुत ही ब्यूटीफुल थ्री आर्ट कुछ बनवा सकते हैं। और अगर आप थोड़ा बहुत जानकारी रखते हैं या फिर यूट्यूब पे आपको बहुत सारी ऐसी वीडियोस मिल जाएगी, आपको एक सही वीडियो चूज करना है और उसको देख के आपको ट्राई करना है और अपनी साड़ी को पेंट कर सकते हैं आप, बहुत ही अच्छा लगेगा। तो नेक्स्ट हम बात करेंगे जो सिल्क की साड़ियां होती हैं, जो कांजीवरम सिल्क या फिर जो हैवी मटेरियल की जो साड़ियां होती हैं, जैसे कि जो बनारसी साड़ियां होती हैं, उनके लिए आप क्या कर सकते हैं। पास बनारसी टाइप की साड़ियां होंगी, इस तरीके की मार्केट में आपको गोल्डन कलर के जो थ्रेड होते हैं ना, उनकी रील्स मिल जाएंगी। ये आपको शायद थर्टी रुपीज की पड़ती है एक ये रोल। तो आप इस तरीके की थ्रेड ले सकते हैं, इससे आप बॉर्डर क्रिएट कर सकते हैं कुछ इस तरीके से डिफरेंट डिफरेंट टाइप के। उनमें आप बीड्स यानी कि मोतियां ऐड कर सकते हैं और ये बहुत ही ज्यादा अच्छी, बहुत ही ज्यादा क्लासी लुक देती हैं। आपको बहुत ज्यादा उसमें कुछ करने की जरूरत नहीं है, बस थोड़ा थोड़ा आप उसमें बॉर्डर चाहे तो आप आंचल पे ऐड कर सकते हैं, चाहे तो जो है आप पूरी साड़ी में भी कर सकते हैं। कुछ इस तरीके से चीजें ऐड कर सकते हैं, ये भी काफी अच्छा लुक देगा आपकी जो सिल्क टाइप की जो साड़ियां हैं उनके लिए। और अगर हम बात करें यहाँ पे जो आपके पास कुछ ऐसी साड़ियां होंगी जो लहरिया प्रिंट में, जिसको हम जयपुरिया प्रिंट भी बोलते हैं, उस टाइप की अगर आपके पास कुछ साड़ियां हैं तो आप उनमें जैसे जो गोटा पट्टी वाले चीजें आती है ना, जो गोटा पट्टी वाले लेसेस आ रही हैं आजकल, वो लगवा सकती हैं। गोटा पट्टी तो आपको पता है कि इस टाइम पे बहुत ही ज्यादा ट्रेंड में है, तो गोटा पट्टी आप लगवा सकते हैं। गोटा पट्टी के आपको जो है बहुत सारे वैरायटी मिल जाएगी, चौड़ी लेसेस मिल जाएंगी, छोटी छोटी बहुत पतली पतली लेसेस मिल जाएंगी, वो आप करवा सकते हो। और ये साड़ी बहुत अच्छी लगती हैं। और अगर आपकी जो चूंदर प्रिंट में आती हैं साड़ियां, उनमें आप जो मिरर वर्क होता है ना, उसका लेस मिलेगा, वो आप लगवा सकते हो। मिरर वर्क में जो लेसेस होती हैं वो बहुत ही ब्यूटीफुल लगती हैं। और स्पेशली ये वाला जो सीजन होता है ना, इसमें वो वाली जो प्रिंट होता है और वो वाली जो साड़ियां होती हैं उस कॉम्बिनेशन की, वो बहुत अच्छी लगती हैं, लोग काफी ज्यादा उसको पसंद करते हैं। और आपने ऑनलाइन भी देखा होगा कि ये सारी जो साड़ियां हैं ना, अभी बहुत ज्यादा ट्रेंड में है, लोग बहुत ज्यादा इसको खरीद रहे हैं। बात करेंगे कि अगर आपके पास नेट की पुरानी साड़ियां रखी हैं जो लाइट वेटेड हैं, उनके लिए आप क्या कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, नेट की जो साड़ियां हैं ना, इस टाइम पे जो नेट की जो साड़ियां बहुत ज्यादा ट्रेंड में हैं, जिस कॉम्बिनेशन के साथ आप मार्केट से बहुत ही, मुझे लगता है 220 या 250 रुपए के आसपास मीटर में आपको मिलेगा सीक्वेंस फैब्रिक। मैं आपको दिखाती हूँ। तो आपको इस तरीके से सीक्वेंस में फैब्रिक मिलेगा। बहुत महीन ये सीक्वेंस होते हैं, बिल्कुल भी चुभते नहीं हैं, बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होती है इनसे। तो कुछ इस तरीके के आप सीक्वेंस के फैब्रिक ले सकते हैं एक दो मीटर, और उसके आप बहुत चौड़े चौड़े से बॉर्डर बनवा सकते हैं।
यानी कि आप उस पर एज आ उसको जो लेस हम पेस्ट करते हैं आप इस तरीके के फैब्रिक को पेस्ट करवा सकते हैं, स्टिच करवा सकते हैं। और ये ट्रस्ट में बहुत ही बहुत ही क्लासी लुक देंगे और आपकी साड़ी को ना बिल्कुल चेंज कर देंगे। और आपकी जो साड़ी है ना नेट की बहुत ही प्लेन सी, बहुत ही लाइट वेट है, तो वो बिल्कुल मतलब हाईलाइट होने लगेगी और बहुत ही ज्यादा ब्यूटीफुल लगेगी। किसी भी फंक्शन में बहुत आराम से आप उसको पहन सकते हो। कुछ इस, कुछ इस तरीके के जैसे मैंने अपने ये ब्लाउज पे पेस्ट किया हुआ है, ये कुछ इस तरीके से पैच आपको रेडीमेड पैच मिल जाएगा मार्केट में। और ये आपको 10 से 15 रुपए का एक मिलेगा, हालांकि थोड़ा सा महंगा पड़ेगा, पर कुछ इस तरीके से आप पैच लेके भी उस पर लगवा सकते हैं, जो कि आप अपने हाथ से ही लगा सकते हैं। और ये इस ब्लाउज में भी मैंने थोड़ा सा बड़ा बड़ा पैच लगवाया है पीछे, और ये मुझे शायद पड़ा था तीस रुपए का, यानी कि थर्टी रुपीज का एक पड़ा था। लेकिन इसकी जो क्वालिटी है ना, ये बहुत अच्छी क्वालिटी है। इस ब्लाउज को मैंने कितनी बार वॉश किया है लेकिन आज तक ये एक भी नहीं निकला है। और जबकि इसको मैंने सिर्फ एक बार इस ब्लाउज को मैंने खुद नहीं वॉश किया है, आ, लेकिन ये जो है ये निकल गया है, आप देख सकते हो। तो कुछ इस तरीके से आप रेडीमेड पैच लगवा सकते हो, जो कि बहुत अच्छा लगता है। तो कुछ इस तरीके से आप अपनी साड़ियों को बिना काटे, बिना आ, उसको आ, कुछ किए आप उसको एक नया लुक दे सकते हो, डिफरेंट लुक दे सकते हो। ये वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज कमेंट करके जरूर बताना, और क्या मुझे इस वीडियो का पार्ट टू बनाना चाहिए ये भी प्लीज मुझे मेंशन करना। और आपके पास किस तरीके की साड़ियां रखी हुई हैं जिनको आप चाहते चाहते होंगे कि आप एक न्यू लुक दें, तो प्लीज मुझे बताइएगा और मैं उन साड़ियों के बारे में आपको डेफिनेटली बताऊंगी कि आप किस तरीके से उन साड़ियों को फिर से बिना काटे Reuse कर सकते हैं, या फिर आप कोई भी आपकी रिक्वेस्ट है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ कि इस वीडियो ने आपको थोड़ी सी हेल्प की होगी। मिलती हूँ किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपना ध्यान रखें, घर में रहें और सेफ रहें। Thank you so much, love you all.